Hello Friends, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल Don't Miss GK में। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं Bihar का एक जिला है औरंगाबाद जिला। तो औरंगाबाद जिले में कुल कितने गांव, तहसील, ब्लॉक और जनसंख्या है, इस टॉपिक पर हम बात करेंगे। तो वीडियो बहुत ही छोटा है, आप इसे पूरा देखें। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों औरंगाबाद जिला जो है वो Bihar राज्य का एक जिला है। औरंगाबाद जिला 26 जनवरी 1973 को नए ज़िले के रूप में बनाया गया। औरंगाबाद जिला बनने के बाद औरंगाबाद लगातार विकास की ओर अग्रसर है। स्वतंत्रता की लड़ाई में यहाँ के वीरों का योगदान से लेकर आज़ादी के बाद औरंगाबाद जिला बनने तक की कहानी बहुत ही रोचक पूर्ण है। अगर हम तहसील की बात करें कि औरंगाबाद ज़िले में कुल कितने तहसील हैं, तो वर्तमान में औरंगाबाद ज़िले में कुल 11 तहसील हैं, जिनके नाम हैं औरंगाबाद, बारून, दाऊदनगर, देव, गोह, हसपुरा, कुटुंबा, मदनपुर, नवीनगर, ओबरा और ग्यारहवां तहसील है रफीगंज। ये 11 तहसील हैं। और ब्लॉक और गांव की संख्या की बात करें तो औरंगाबाद ज़िले में कुल कितने गांव हैं, तो वर्तमान में औरंगाबाद ज़िले में गांव की संख्या एक हज़ार आठ सौ चौरासी गांव हैं। औरंगाबाद ज़िले में 11 ब्लॉक हैं। औरंगाबाद ज़िले में 6 विधानसभा सीटें हैं, जिनके नाम हैं गोह, ओबरा, नबीनगर, कुटुंबा, औरंगाबाद और रफ़ीगंज। ये 6 विधानसभा सीटें हैं। अगर हम यहाँ पर जनसंख्या की बात करें तो 2011 की जनगणना के अनुसार औरंगाबाद ज़िले की जो आबादी है वो पच्चीस लाख चालीस हज़ार तिहत्तर है, जिसमें पुरुष की जनसंख्या तेरह लाख अठारह हज़ार छः सौ चौरासी है और महिलाओं की जनसंख्या बारह लाख इक्कीस हज़ार तीन सौ नवासी है। तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी जानकारी औरंगाबाद ज़िले की। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट ज़रूर करें और लाइक करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं कुछ नया लेके अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।